हेलो दोस्तों, welcome to your YouTube channel science foundation. तो दोस्तों, हमने यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत शैवाल, कवक व शैवाक इन तीनों के बारे में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखे थे। तो दोस्तों, आज हम देखने जा रहे हैं BSc part first semester first में botany के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपकी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, यह अपनी यूनिट सेकंड से जो ब्रायोफाइटा है उसके अंतर्गत जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं इस यूनिट से, उसको हमने सिलेक्ट करके आपको दिया है। ठीक है, तो दोस्तों आपको मैं बता दूं, अगर आप इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से तैयार करके जाते हो तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं। तो अब स्टार्ट करने जा रहे हैं पहला क्वेश्चन कि ब्रायोफाइटा के सामान्य गुण, ब्रायोफाइटा के सामान्य गुण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी लिखिए। तो ब्रायोफाइटा है उसके सामान्य गुण लिखने हैं आपको, ठीक है, इसके सामान्य गुण बताने हैं, संक्षिप्त में आपको इसके बारे में समझाना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना दूसरा क्वेश्चन कि ब्रायोफाइटा में कायिक जनन, ब्रायोफाइटा में कायिक जनन की विधियों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ब्रायोफाइटा है उसमें कायिक जनन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। ठीक है, इसके बाद में अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है कि ब्रायोफाइटा का वर्गीकरण पर टिप्पणी लिखनी है। जो अपने ब्रायोफाइटा है, ब्रायोफाइटा के अंदर जित जो वर्गीकरण करते हैं ब्रायोफाइटा का, किस प्रकार से आपने पढ़ा होगा, इसमें वर्गीकरण किस प्रकार से होता है उसको आपको विस्तार से बताना है और वर्गीकरण का पूरा टॉपिक इसके अंदर समझाना है। ठीक है, इसके बाद में अपना चौथा क्वेश्चन है ब्रायोफाइटस, ब्रायोफाइटस का आर्थिक महत्व, ब्रायोफाइटस है उसका आर्थिक महत्व कहाँ कहाँ पर होता है, इसके बारे में आपको बताना है। जैसे ब्रायोफाइटा का अपने ईंधन के रूप में, रसायन के रूप में, इन सभी चीज़ों में इसका आर्थिक रूप से महत्व है। तो आपको इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से समझाना है। इसके बाद में अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन कि ब्रायोफाइटा की विभिन्न शैवालों, ब्रायोफाइटा की विभिन्न शैवालों व टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा समूह के साथ, समूह के साथ बंधुता के बारे में विस्तृत लिखना है। जो ब्रायोफाइटा है उसकी विभिन्न शैवालों के साथ व टेरिडोफाइटा समूह के साथ बंधुता के बारे में विस्तृत लिखना है। ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है तो अच्छी तरीके से इस क्वेश्चन को देख के जाना है और ये वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप इन क्वेश्चनों को तैयार कर लेते हो तो आपको छोटे क्वेश्चन करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इनके अंदर अपने छोटे क्वेश्चन भी इंक्लूड है।
तो दोस्तों अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है छठा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन है कि फ्यूनेरिया, फ्यूनेरिया के बीजाणुद्भिद की संरचना पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। जो फ्यूनेरिया है उसके बीजाणुद्भिद की संरचना पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। इसके बाद में अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां क्वेश्चन कि मार्केंसिया, मार्केंसिया में बीजाणुद्भिद के परिवर्धन व संरचना का सचित्र वर्णन करना है। मार्केंसिया, मार्केंसिया में, मार्केंसिया है उसके अंदर आपको बीजाणुद्भिद के परिवर्धन व संरचना, आपको इसके अंदर डायग्राम भी बनाना है और जहाँ तक हो सके आपको डायग्राम बनाकर ही समझाना है। हर क्वेश्चन में आपको अगर आप उसके संरचना के बारे में थोड़ा सा जानते हो तो उसकी संरचना आपको ज़रूर बनानी है। इससे क्या है कि एग्जामिनर है वो आपके अच्छे मार्क्स देने की संभावना होती है। आपको डायग्राम के थ्रू अगर आप किसी चीज़ को समझाते हो तो वो एग्जामिनर को प्रभावित करती है, ठीक है। मार्केंसिया, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना आठवां क्वेश्चन, मार्केंसिया में विभिन्न प्रकार की प्रजनन विधियाँ, मार्केंसिया में विभिन्न प्रकार की प्रजनन विधियाँ का वर्णन करना है। जो मार्केंसिया है, मार्केंसिया है इसके अंदर आपको प्रजनन की विभिन्न प्रकार की विधि है उसके बारे में आपको अच्छी तरीके से समझाना है, ठीक है। इसके बाद में अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है नौवां क्वेश्चन, ब्रायोफाइटस में, ब्रायोफाइटस में नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना ब्रायोफाइटस में पीडी एकांतरण, आपको बताना है कि पीडी इसमें एक दूसरे में किस प्रकार से एकांतरित होती है, ठीक है। पीडी एकांतरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। और मैं आपको बता दूं ये आपकी क्लास, ये सुपर सीरीज लाई गई है, ये बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है आपकी एग्ज़ाम के लिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं अगर आप इन सभी क्वेश्चनों को नोट करके अच्छी तरह से इनको तैयार कर लेते हो तो आपके बहुत ही अच्छे मार्क्स आने वाले हैं। तो ब्रायोफाइटस में, ब्रायोफाइटस में पीडी एकांतरित, पीडी एकांतरण पर संक्षिप्त टिप्पणी आपको लिखनी है। और आपको अगर ये क्वेश्चन, ये सुपर सीरीज अगर आपके कारगर साबित होती है और आपको अगर इन क्वेश्चनों में अच्छी तरीके से एग्जाम में मिलते हैं, आप इनको तैयार करके जाना, फिर आप हमें कमेंट करके बताना कि इनसे कितने क्वेश्चन मिलते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं अपने यूट्यूब चैनल science Foundation को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इन इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने की कृपा करें। अगर आपने इस वीडियो को अच्छी तरह से देखना है और समझना है दोस्तों, इन क्वेश्चनों के आंसर ढूंढें और अपनी एग्ज़ाम तक इनको तैयार करके अच्छी तरीके से एग्ज़ाम में जाना है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।